Now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि howzat में आप अपनी टीम बना के rank 1 पे कैसे आ सकते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको फुली प्रोसेस बताने वाला हूं कि howzat में आप टीम क्रिएट करके rank 1 पे कैसे आ सकते हैं। बिल्कुल इजी प्रोसेस है, ए टू जेड फुली आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। मैं हूं लवी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Technical Pindwala। सबसे पहले आपको दोस्तों इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब कल को जो मैच है इंडिया पाकिस्तान का मैच है, तो आप क्रिएट जब भी टीम क्रिएट करते हो तो हमारे दिमाग में क्या होता है, बिल्कुल आप वीडियो को अगर बात सही होगी तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा। हम करते क्या, जब भी आप टीम क्रिएट करते हैं ना हम कुछ देखते हैं, हम जल्दी से टीम पे कॉन्टेस्ट पे कलेक्ट सेलेक्ट करते हैं एंड अपनी टीम को क्रिएट कर ले। टीम हम किस बेस से टीम को क्रिएट करते हैं वो आपको मैं बता रहा हूँ। जब भी हम टीम क्रिएट करते हैं हम क्या करते हैं, एक हमने विकेट कीपर रख लिया, तीन हमने बैट्समैन रख लिए, एक दो ऑलराउंडर रख लिए एंड यहाँ पे हमने 3 से 4 बॉलर रख लिए। जो मैं आपको टीम यहाँ पे बता रहा हूँ, हम अपनी टीम जब भी क्रिएट करते हैं तो कुछ ऐसी अपनी टीम को क्रिएट करते हैं। ध्यान दीजिए, बिल्कुल सच बताना, हम जब भी टीम क्रिएट करते हैं तो ऐसी टीम क्रिएट करते हैं, उसमें क्या होता है, जितने पैसे लगाओ उतने पैसे आते हैं, या तो हम बिल्कुल भी पैसे नहीं आते। हमने कभी भी ऐसा नहीं करना, मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, हमने कभी भी ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। अपनी टीम जब भी क्रिएट करते हो किसी से अलग करो, उससे पैटर्न में क्या होता है कि आपकी जो विनिंग के चांस है वो सबसे ज़्यादा रहते हैं। आपको फिर से बता रहा हूँ, कभी भी आपको ऐसे नहीं करना। हम करते क्या, कुछ नहीं देखते, हमने एक विकेट कीपर रख लिया, जो मैंने आपको टीम क्रिएट, ऐसी हम अपनी को टीम को क्रिएट कर लेते हैं। लेकिन आपको बिल्कुल भी नहीं करना। जब भी मैच स्टार्ट होता है तो आपको सबसे पहले क्या करना, गूगल पे जाके जो स्टेडियम है उस स्टेडियम में जाके पिच की रिपोर्ट देखनी है। अगर बैटिंग पिच है तो आपको क्या करना है, बैटिंग पिच है तो ध्यान देना है, बैटिंग पिच है तो आपको अपनी टीम को क्रिएट कैसे करना है। ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम के अंदर आपको बैट्समैन है वो आपको ज़्यादा रखने हैं, आपको उसमें बॉलर कम से कम रखने हैं। इस एप्लीकेशन के अंदर बिल्कुल भी ड्रीम इलेवन जैसा नहीं है कि आपको अपनी टीम के अंदर 3 बैट्समैन रखने ही रखने हैं। चाहे तो आप एक बैट्समैन भी रख सकते हैं, चाहे तो आप 2 बैट्समैन भी रख सकते हैं। अगर बैटिंग पिच है तो आप बैट्समैन ज़्यादा सेलेक्ट कीजिए, बॉलर को कम प्रेफर दीजिए। अगर बॉलिंग पिच है तो आप बैट्समैन को कम अपनी टीम के अंदर रखिए, बॉलर को अपनी टीम के अंदर ज़्यादा रखिए। अब आपको मैं बता रहा हूँ कि अगर आपको अपनी टीम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन रखने हैं, या मैंने आपको बता दिया कि अगर बैटिंग पिच है तो आपको अपनी टीम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन सेलेक्ट करने हैं। अब टीम क्रिएट होगी, टीम क्रिएट करने के बाद आपको बॉलर पे, अगर बैटिंग पिच है तो आपको बॉलर पे से captain and vice captain select नहीं करना, आपको बैट्समैन पे captain and vice captain select करना है। मैंने आपको बता दिया कि अगर बैटिंग पिच है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम के अंदर बैट्समैन को प्रेफर देनी है, अगर बैटिंग पिच है तो ठीक है, उसमें से आपको captain and vice captain select करना है। अगर पिच है वो बॉलिंग पिच है तो आपको क्या करना है, इसमें बिल्कुल भी नहीं होता। आप देखना, मैं अब दो ही मैंने बैट्समैन अपनी टीम के अंदर रखे हैं, एक दो आपको ऑलराउंडर आपको एक दो बिल्कुल रखना ही रखना है, चाहे बैटिंग पिच हो चाहे बॉलिंग पिच हो, आपको ऑलराउंडर अपनी टीम के अंदर बिल्कुल रखने ही रखने। अब मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, मैंने अपनी टीम के अंदर सिक्स बॉलर को यहाँ पे सिलेक्ट किया। अगर बैटिंग पिच है तो आपको अपनी टीम कुछ इस तरीके से आपको क्रिएट करनी है। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, कभी भी आपको उस रास्ते पे नहीं चलना जिस रास्ते पे सभी चलते हैं। आपको अपना रास्ता खुद आपको क्रिएट करना, तभी आप कोई भी आपकी लाइफ का डिसीजन हो, किसी के रास्ते पे बिल्कुल भी चलो मत, अपना रास्ता खुद बनाओ, किसी की बताए हुए रास्ते पे कभी मत चलो। ज़िंदगी में अगर आपको कामयाब होना है तो आपको अपना रास्ता खुद बनाना होगा, चाहे ड्रीम इलेवन हो, कोई भी एप्लीकेशन हो, howzat हो, आपको अलग अपनी टीम रखनी है। बिल्कुल भी सेम पैटर्न में आपको टीम नहीं बनानी, बिल्कुल आपको अलग पैटर्न में टीम बनानी है। जो भी फर्स्ट रैंक पे आते हैं, कभी भी आप अपना कॉन्टेस्ट ओपन करके देख लीजिएगा, उसकी टीम हमारी टीम से बिल्कुल डिफरेंट हो। आपको बिल्कुल भी सेम पैटर्न पे टीम नहीं बनानी। अब मैंने आपको बता दिया कि अगर बॉलिंग पिच है तो आपको अपनी टीम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर को प्रेफर देनी है। कैप्टन एंड वाइस कैप्टन आपको बॉलर में से ही सिलेक्ट करना। अब मैंने आपको बता दिया अगर बैटिंग पिच है तो आपको क्या करना, बॉलिंग पिच है तो आपको क्या करना। अगर एवरेज है तो आपको अपनी टीम के अंदर बैट्समैन एंड आपको ज़्यादा, अगर एवरेज पिच का रिपोर्ट एवरेज है तो आपको अपनी टीम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर रखने हैं। आपको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन यहाँ पे अपनी ऑलराउंडर से आपको सिलेक्ट करने हैं अगर पिच की रिपोर्ट एवरेज है तो। मैंने आपको तीन टीमें आपको बतानी, अगर बैटिंग पिच है तो आपको क्या करना होगा, अगर बॉलिंग पिच है तो आपको क्या करना होगा। एवरेज है 55, 50, 60 ऐसे पिच की रिपोर्ट है तो आपको क्या करना होगा। सभी सभी मैंने आपको पैटर्न बता दी है, इसी पैटर्न पे आपको अपनी टीम क्रिएट करनी है। आप 100% रैंक एक में नहीं तो आप टॉप थ्री में आएंगे। आगे मैंने आपको वीडियो पे चैनल पे बता दिए, मैंने फर्स्ट टॉप थ्री पे आ चुका हूँ, फाइव पे भी आ चुका हूँ। मैंने आपको वीडियो अपने चैनल पे अपलोड किया, आप वो भी अपनी प्रूफ के तौर पे आप वो वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग कुछ भी पूछना नीचे आप कमेंट मैसेज कर सकते हैं। Thank you for watching.